आज मैं बना रही हूँ चिकन मसाला यह बहुत ही इसी रेसिपिया और बहुत ही टेस्टी बनती है अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्रीज मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंस कीजिए, शेट कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूले चलिए चलते हैं इसके लिए क्या क्या चाहिए देखते हैं इसके लिए मैंने लिया है 400 ग्राम्स चिकन इसे मैंने धो की वाश करके रखा हुआ है आधा कप मैं यहां पे लूँगी. आणियन के यानि प्यास मैंने आदा कप यूज़ किया है. आधा कप टेमेटो, दो मीजिम साइस के टेमेटो लिया हैं मैंने. इसे भी मैंने कट्तर करे रखा हुआ है. आदा कप धन्या पताअग यानि कॉरिांडर लीव्स. इसे भी मैंने आधा कप यूश किया है। दस से बारा करिया लसन के यानि गार्लिक प्रॉस्ट एक हरी मिच यानि ग्रीन चिलिस वान टीस्पॉन आफ जिंजर अधराप का मैंने एक टीस्पॉन यूश किया है। या पर मैं यूश करूंगी, डियोगी-चिलिस वान टीस्पॉन प्यूमिन सिंज यानि जी राउ, एक tapped वान टीस्पॉन खल्दी पॉड़ाच यानि तर्मर्लिक पॉड़ाओ, वान टीस्पॉन साल्ट गानि नमक या पि टेस्ट के अपडिंग ले सकते हैं वान टीस्पून पेपर, काली मिर्च, और एक बड़ा चम मच आयल करूंगी, चलिए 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 नेक्स परसेस पे, फिस्ता में पेस्ट करनाना होगा, ट्रमैटोस, आनियन, कालिंग, जिंजर, काली मिर्च, जीरा, फॉर्व, और नीन, कोरियांडर लीव, यानि भी नाहीं, बने खनाया अंग, बना लिया है, बना पाणी होगा, पेस्ट तयार किया है,анеक्स परसेस मैंने यहां पर कड़ाई में एक बड़ा चमच आयल का उसकिया है इसे गरम होने दें अभी गरम हो चुका है इसमें आड़ करूंगी हमारा मसाला जब भी आप मसाला आड़ करें लो फ्लम पे आड़ करें इसे दो से तीन में तक बून लें अभी दो से तीन में फोच चुके हैं इसमें मैं आड़ करूंगी वानटीश्पूण अफ हल्दी पौड़ा वानटीश्पून आफ सॉर्टिश्ज आप तेस्ट के खाड़न ले सकते हैं इसे भी मिक्स करके दो मिल्श्ट अब ultime पका लें अभी दो मिनिट हो चुके हैं इसमें मैं आज करूंगी चिकन इसे भी मिक्स करके दो से तीन मिन तक अच्छी तरह से पका लें इसमें आज करूंगी एक से दो बड़े चमच पानी के अभी से लो फ्लेम पे पका लें दसे बारा मिनिट तक अभी दसे बारा मिनिट हो चुके ह हमारा मसाला भुन चुका है हमारा पानी एक्षस वाटर चूख रहा है देखिए अभी आयल चूखने लगा है अभी यह रेडी है मैंने फ्लेम आफ कर दूंगी और चलते हैं प्लेटिंग करने हमारा चिकन मसाला रेडी है अगर यह वीडियो आपको अच्छे लगी तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक कीजिए कमेंट्स कीजिए शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें